India और साउथ अफ्रीका के बीच तीन मैचों की टी ट्वेंटी I series खेली गई। ये सीरीज जो थी वो ड्रॉ हो गई, ना ही साउथ अफ्रीका जीती और ना ही India जीती। लेकिन अब आज से शुरू हो रही है भारत और साउथ अफ्रीका के बीच तीन मैचों की ODI series, जिसकी कप्तानी करते हुए नजर आएंगे KL Rahul. ऐसा नहीं है कि पहली बार KL Rahul ODI team की कप्तानी कर रहे हैं, इससे पहले भी KL Rahul ने कप्तानी करी और India को जितवाया भी है। जब वर्ल्ड कप शुरू हो रहा था उसके पहले ऑस्ट्रेलिया के साथ India ने तीन मैचों की ODI series खेली थी, वहां पर KL Rahul ने शुरुआती दो ODI मैचेस से कप्तानी करी थी और भारत को जितवाया भी था। फिर तीसरे मुकाबले से विराट कोहली, रोहित शर्मा खेले थे, लेकिन वो मुकाबला हम जरूर हार गए थे, लेकिन वो सीरीज जीते थे और कहीं ना कहीं KL Rahul की वजह से ही जीते थे। इस वजह से बीसीसीआई और टीम सिलेक्टर्स ने एक बार फिर से KL Rahul पर भरोसा जताया है और उन्हें टीम India की ODI की कप्तानी सौंपी है। इस स्क्वाड पे अगर एक बार आप नजर डालेंगे तो बहुत सारे नए नए फेसेस आपको नजर आएंगे। जैसे कि देखा जाए तो इसमें ऋतुराज गायकवाड़ खेलेंगे, इन्हें भी बहुत ज्यादा ODI मैचेस का एक्सपीरियंस नहीं है। साई सुदर्शन है, rinku singh है। वहीं अगर आप दूसरी छोर पर नजर डालें तो आपको बहुत सारे एक्सपीरियंस प्लेयर नजर आएंगे, जैसे कि संजू सैमसन हो गए, युजवेंद्र चहल हो गए, श्रेयस अय्यर हो गए, KL Rahul हो गए। लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि आज के मुकाबले में युजवेंद्र चहल को और संजू सैमसन को मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि नंबर छः पे संजू सैमसन खेलते हैं, तो शायद नंबर छः पे rinku singh खेले, क्योंकि rinku singh ने टी ट्वेंटी I series में बहुत ज़्यादा इंप्रेस किया है नंबर छः के नंबर पाँच की पोजीशन पे। लेकिन अब टीम मैनेजमेंट चाहती है कि नंबर छः पे ODI में भी एक बार ट्राई किया जाए rinku singh को, क्योंकि फॉर्मेट में डिफरेंस होता है। इस वजह से टीम सिलेक्शन कमेटी चाहती है कि rinku singh को एक बार आजमाया जाए ODI में नंबर छः की पोजीशन पे। वहीं कुलदीप यादव के ज़्यादा चांसेस हैं खेलने के, युजवेंद्र चहल के नहीं है, क्योंकि देखा जाए तो कुलदीप यादव ने अभी टी ट्वेंटी I series में बहुत ही ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन किया था, फाइव विकेट हॉल लिए थे। इस वजह से हो सकता है कुलदीप यादव खेलते हुए नजर आए। तो चलिए इस वीडियो में बताते हैं आपको कि आज के मैच में क्या हो सकती है भारत की संभावित Playing 11। साई सुदर्शन, ऋतुराज गायकवाड़, रजत पाटीदार, श्रेयस अय्यर, KL Rahul, rinku singh, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव, मुकेश कुमार, आवेश खान और अर्शदीप सिंह। ये 11 खिलाड़ी आज के मुकाबले में साउथ अफ्रीका के खिलाफ आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। आपको कैसी लगी ये वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं और साथ ही साथ toofan sports को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें।